हेलो, आज के इस वीडियो में मैं आपको वो सारी डिटेल बताऊंगा जो आपको जानना ज़रूरी है अगर आप India से Nepal और Nepal से Saudi Arabia जाने का प्लानिंग कर रहे हैं। ये सारे डिटेल जो भी मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ, या तो मैंने उन लोगों से कलेक्ट कर रहे हैं जो Nepal से Saudi Arabia पहुँच गए हैं, या फिर जो लोग अभी Nepal में हैं और 15 दिन का इंतज़ार कर रहे हैं। और आपसे ये मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप पूरा वीडियो को देखें, बीच में स्किप ना करें, क्योंकि अगर आप बीच में स्किप करेंगे तो आप मुझसे वही सवाल पूछेंगे कमेंट में जो मैं ऑलरेडी इस वीडियो में बता चुका हूं। और इतना मेहनत करके मैं सारे डिटेल कलेक्ट कर रहा हूं, लेकिन आप ध्यान से नहीं सुनेंगे और वही सवाल मुझसे पूछेंगे कमेंट में, तो मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि इतने सारे कमेंट को आंसर करना, और कमेंट नहीं कर पाता हूँ तो आप लोग नाराज़ हो जाते हैं। तो थोड़ा ध्यान रखिएगा इस बात को। और एक बात, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज 26 फरवरी है और ये जो भी डिटेल मैं आपको बता रहा हूँ आज के डेट में एप्लीकेबल जो है वो बता रहा हूँ। अगर आप 10 दिन बाद इस वीडियो को देख रहे हैं, 15 दिन बाद देख रहे हैं या फिर कितने भी दिन बाद देख रहे हैं, तो आप एक काम कीजिएगा, क्योंकि मैं वीडियो में तो अपना डेट लिख दे रहा हूँ ऊपर, ओके, तो आप उसको देख के नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिएगा। अगर ये बाद में अगर कुछ अपडेट होता है तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा, क्योंकि वीडियो तो चेंज नहीं कर सकता हूं, लेकिन डिस्क्रिप्शन को मैं चेंज करके अपडेट कर दूंगा पॉइंट वाइज कि क्या क्या अपडेट्स हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको सारे डिटेल्स जितने भी बताऊंगा वो तीन पार्ट में बताऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। पहला बात, पहला पार्ट जो है उसमें मैं आपको सारे डॉक्यूमेंट्स का एक लिस्ट बताऊंगा जो आपके पास होने ज़रूरी है अगर आप Nepal से ट्रैवल कर रहे हैं। दूसरा पार्ट में मैं आपको बताऊंगा कि जब आप Nepal पहुंच जाएंगे तो आपको क्या-क्या करना है। तीसरा पार्ट, इम्पोर्टेंट पार्ट, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपके कितने अप्रोक्सीमेटली कितने बजट होने चाहिए, आपके पास कितने खर्चे हो जाएंगे। ये अप्रोक्सीमेटली बजट होगा ताकि आपको प्लान करने में आसानी हो। जब आपको बजट पता होगा तो आप जल्द से जल्द प्लान कर सकते हैं और फिर ट्रैवल कर सकते हैं। जितना डिले करेंगे उतना प्रॉब्लम होगा। तो शुरू करते हैं पहला पार्ट से। आपके स्क्रीन में सारे लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स है जो आपके पास होने चाहिए। एक बार बता देता हूँ, फिर एक एक करके सबको मैं एक्सप्लेन करूँगा। पहला, आपके पास पासपोर्ट होने चाहिए। दूसरा, फ्लाइट टिकट्स India से Nepal ओके का होना चाहिए। तीसरा, आपके पास कोविड पीसीआर का नेगेटिव रिपोर्ट होना चाहिए। चौथा, आपके पास होटल बुकिंग्स होने चाहिए। अगर आप होटल में रह रहे हैं, अगर आप रिलेटिव्स में रह रहे हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है। पांचवा, आपके पास Nepal से Saudi Arabia का फ़्लाइट टिकट्स होने चाहिए। और सिक्स, आपके पास सिक्स आपके पास एड्रेस प्रूफ होने चाहिए। अगर आप Nepal में रह रहे हैं तो कहीं भी होटल में रह रहे हैं तो होटल का, नहीं तो आप किसी के घर में रहे तो उनका एड्रेस प्रूफ होना चाहिए। और एक सेवेंथ, आपके पास फोटोग्राफ होने चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चार, ओके, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चार होने चाहिए।
और आपके पास एनओसी होना चाहिए, उसके बारे में एक डिटेल से बताऊंगा कहाँ से लेना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। और फिर आपके पास सऊदी का वीज़ा होना चाहिए और इकामा का कॉपी चाहिए। सऊदी का वीज़ा तो मैंडेटरी है, इकामा का कॉपी भी आप अपने पास रख लीजिएगा। और लास्ट इलेवेंथ नंबर डॉक्यूमेंट्स, आपके पास कोविड पीसीआर टेस्ट होना चाहिए जो कि आप Nepal में करेंगे। तो ये ग्यारह डॉक्यूमेंट्स है जो आपके पास होने चाहिए। अब शुरू करते हैं India से Nepal का जो जर्नी है वो, कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको कहाँ-कहाँ यूज़ पड़ेंगे। आप India से Nepal जाने के लिए सबसे पहला काम कीजिएगा कि अपना फ़्लाइट टिकट बुक कर लीजिएगा। ये फ़्लाइट टिकट आप ऑनलाइन भी बुक कर सकते हैं, किसी एजेंट के पास जाके भी बुक कर सकते हैं। जैसे ही आप एयरलाइंस का टिकट बुक कर लेंगे, आपके पास एक ट्रैवल डेट होगा, तारीख होगा जिस दिन आप ट्रैवल करेंगे। जब आपके पास टिकट आ जाएगा तब आप कोविड टेस्ट का अपॉइंटमेंट लीजिएगा, क्योंकि कोविड टेस्ट जो है वो फ्लाइट डिपार्चर के 72 के आवर्स के अंदर, 72 घंटे के अंदर ही आपको करना रहता है। तो आप कोई भी ICMR Approved lab से आप कोविड का टेस्ट करवा लीजिएगा। ICMR Approved का लिस्ट आपके पास नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे दूंगा, क्लिक करके चेक कर लीजिएगा अपना नियर बाय कौन सा है। आपने टेस्ट करवा लीजिए, आपके पास कोविड पीसीआर का नेगेटिव रिपोर्ट आया उसका प्रिंट आउट करके रख लीजिएगा। ये दूसरा। और तीसरा, आप India में ही हैं तो वहाँ फोटोग्राफ्स भेज लीजिएगा, अपना जो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है वो चार, वो आपको आगे Nepal में ज़रूरत पड़ेगा। ओके। और आप अगर Nepal में होटल में रहना चाहते हैं तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा ट्रैवल करने से पहले ही आप होटल बुक कर लें। ओके, क्योंकि एयरपोर्ट के बाद कहाँ जाएंगे, अगर आप किसी के वहाँ रुकने वाले हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है। और ये होटल बुकिंग्स जो है इसके लिए अगर आपको पता नहीं है कैसे बुक करना है, कौन से होटल है, तो मुझे आप कमेंट में लिख के बताइए। मैं आप बजट भी बता दीजिएगा, मुझे पाँच सौ रुपये वाला होटल चाहिए, एक हज़ार वाला, मैं ढूंढूंगा इंटरनेट, इंटरनेट में ही ढूंढूंगा और आपको लिंक दे दूंगा ताकि आप उसमें चेक करके थोड़ा आइडिया मिल सके आपको। अगर ऑनलाइन बुक करना है तो कर सकते हैं। ये हो गया आपका होटल बुकिंग्स। इसके बाद इतना ही डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए अगर आप India से Nepal जा रहे हैं, India से ट्रैवल करने से पहले, ठीक है। अब इसमें आपका एक और सवाल होगा कि क्या वोटर आईडी चाहिए, क्या आपके वो आधार कार्ड चाहिए, पैन कार्ड चाहिए? नहीं, वेबसाइट में तो लिखा हुआ है आपके पास कोई भी गवर्नमेंट इशूड आईडी कार्ड होना चाहिए, तो वो आपका पासपोर्ट हो गया। जो लोग ट्रैवल कर रहे हैं उन्होंने कहा है कि बस पासपोर्ट और कोविड का रिपोर्ट ही वो चेक करते हैं एयरपोर्ट में। आप Nepal, India से Nepal आप पहुंच गए। जैसे ही आप Nepal में पहुंचेंगे तो वहाँ पे आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म भर के सबमिट करना पड़ेगा। ये डिक्लेरेशन फॉर्म आपको या तो एयरपोर्ट में, इंडियन एयरपोर्ट में मिल जाएगा, या फ्लाइट में मिल जाएगा, या वहाँ पे दे देंगे। ओके, उसको आप भर के वहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा, आपका इमिग्रेशन हो जाएगा। इमिग्रेशन होने के बाद आप चले जाइए या तो अपने होटल में, या तो जहाँ पे आपका एकोमोडेशन है वहाँ पे आप चले जाइए।
इसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट आता है इस पूरे जर्नी में जो कंफ्यूजन रहा है वो है एनओसी का, कि एनओसी क्या है, कहाँ से मिलेगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिएंगे इसमें। ओके, तो जो एनओसी है वो आपको इंडियन एम्बेसी काठमांडू से मिलेगा। ओके, इंडियन एम्बेसी काठमांडू से मिलेगा। आपके डिपार्चर, जिस दिन आप Saudi Arabia ट्रैवल कर रहे हैं उससे पाँच दिन पहले आपको इंडियन एम्बेसी काठमांडू जाना पड़ेगा और वहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। अप्लाई करने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिएंगे? पहला डॉक्यूमेंट लिस्ट भी देख लीजिए आप, मैं लाइन करके यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। पहला डॉक्यूमेंट आपका पासपोर्ट का कॉपी, ओके। दूसरा आपका confirmed flight tickets from Nepal to Saudi Arabia, okay. तीसरा आपका एड्रेस प्रूफ, अगर आप होटल में रह रहे हैं तो होटल वाला आपको एड्रेस प्रूफ दे देगा, ओके। या फिर आप अपने रिलेटिव्स या कोई किसी के पास भी रह रहे हैं तो उनसे तो आप कुछ एड्रेस प्रूफ ले ही सकते हैं। तीसरा डॉक्यूमेंट। चौथा आपका चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स, ओके, चार, दो भी मांगता है कई बार, चार भी मांगता है, तो चार रख लीजिएगा। पांचवा आपका सऊदी का वीज़ा, ओके, सऊदी का वीज़ा ज़रूरी है और इकामा का कॉपी भी रख लीजिएगा। वहाँ पे वो पूछते हैं कि आप वहाँ पे क्या काम करते हैं, ओके, आपका वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट प्रूफ देना रहता है, तो वो आप या तो वीज़ा के फॉर्म में दे सकते हैं, वीज़ा का copy, exit re entry visa, visit visa, okay, या इकामा का कॉपी दे सकते हैं, ओके। और सिक्स्थ, आपको एक फीस पे करना पड़ेगा वहाँ पे एनओसी का, वो है एक हज़ार बीस नेपाली रुपीस, ओके, ये कैश में भी पे कर सकते हैं आप। तो ये सारे छः चीज़ें हैं जो आपको एनओसी के लिए चाहिए। और आप एम्बेसी पाँच दिन अपने फ़्लाइट के डिपार्चर से पहले जाइएगा, ये सारे चीज़ सबमिट कीजिएगा और आपको एनओसी मिल जाएगा। एनओसी जो है एक सैंपल आपके स्क्रीन में देख लीजिए, किसी ने शेयर कर रहा था तो इसमें पर्सनल डिटेल्स हाइड करके मैं देख रहा हूँ, बस आपको आइडिया लेने के लिए कि एनओसी कैसा दिखता है। आपने एनओसी ले लिया, ओके। इसके बाद आपको क्या करना है, फ़्लाइट का टिकट। फ़्लाइट का टिकट आप या तो India से ट्रैवल करने से पहले ही बुक कर लीजिए या तो Nepal पहुंचने के बाद आप टिकट बुक कीजिएगा। मैं ये आपको रिकमेंड करूंगा, जब आप Nepal पहुंच जाएंगे तब आप बुक कर लीजिए अपना Nepal से Saudi Arabia का फ़्लाइट टिकट्स। और आप ये जानना चाहेंगे कि जो लोग ट्रैवल कर रहे हैं कौन सा एयरलाइन से गए थे, तो वो कतर एयरलाइन से गए थे, ओके, कतर एयरलाइन से गए थे। तो जैसे ही आपका ट्रैवल डेट फिक्स हो जाएगा कि किस दिन आपको Nepal से Saudi Arabia जाना है, तो उस हिसाब से आप 72 आवर्स अपने फ़्लाइट जो डिपार्चर के अंदर आप कोविड टेस्ट करवा लीजिएगा।
अब आपके दिमाग में ये सवाल हो रहा होगा कि मैं कैसे काउंट करूँ कि मेरा 15 डेज़ कब हो रहा है या फिर किस दिन मैं ट्रैवल करूँ। देखिए, सिंपल सा कॉन्सेप्ट हम जो दुबई के लिए अप्लाई करते थे वो ही यहाँ पे अप्लाई कीजिएगा। जिस दिन आप Nepal में पहुँचे हैं उसको काउंट मत कीजिए और जिस दिन आप Nepal से जा रहे हैं उसको काउंट मत कीजिए। बीच का जो ड्यूरेशन है वो चौदह दिन होना चाहिए, ठीक है। ऐसा कोई गाइडलाइंस तो नहीं है, लेकिन ये एक कॉन्सेप्ट है जो हमेशा काम करता आ रहा है। तो आप जिस दिन Nepal पहुंच रहे हो और जिस दिन Nepal से जा रहे हो वो दोनों को काउंट मत कीजिएगा और बीच में जो 14 डेज है उसको काउंट कीजिएगा और जो 14वां डे है उसमें आप कोविड टेस्ट करवा लीजिएगा, ठीक है। तो आपके पास एनओसी हो गया, आपके पास सऊदी जाने का टिकट्स हो गया, आपके पास कोविड पीसीआर का टेस्ट हो गया। अब आप Saudi Arabia जाएंगे। Saudi Arabia जाने से पहले एक बार अपना चेकलिस्ट बना लीजिएगा कि आपको क्या-क्या चाहिएगा। जैसा मैंने बताया आपको, मैं बार-बार रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि कई बार मिस हो जाता है आप लोगों से सुनने में या मुझसे बोल, बोलने में, तो कुछ छूटना नहीं चाहिए। तीन चार मिनट ज़्यादा वीडियो बन जाए इट्स ओके। आपको चाहिए कोविड पीसीआर का रिपोर्ट, उसका print out, passport copy, okay. आपको चाहिए अपना एग्जिट री एंट्री वीज़ा, ओके, और एनओसी का कॉपी। ये चार डॉक्यूमेंट्स जो है आपके इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, आप जिससे ट्रैवल कर सकते हैं। और जब आप ट्रैवल करेंगे Nepal से Saudi Arabia तो एयरपोर्ट में हो सकता है कि आपको कुछ प्रॉब्लम्स हो। जो काउंटर में लोग हैं वहाँ पे वो आपको बोले कि नहीं आप ट्रैवल नहीं कर सकते, ये प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम, तो आप वहाँ पे उनको बताइएगा। ऐसा नहीं कि पीछे मुड़ के आ गया कि भाई मुझे जाने नहीं दिया, मुझे जाने नहीं, उनको बताइए कि मैं जा सकता हूँ, मेरे पास वीज़ा है और मैं यहाँ पे पंद्रह दिन से रुका हुआ हूँ, ऐसा करके। वहाँ पे अगर काउंटर में कोई बोलेगा तो बोलिएगा कि मुझे कोई आपका मैनेजर से बात करवाइए, कोई सीनियर से बात करवाइए, ठीक है, वापस मत आ जाइएगा ऐसे, ठीक है। प्रॉब्लम हो सकता है लेकिन नहीं होगा, लेकिन होगा तो मैं बता रहा हूँ कि आपको आगे क्या करना है। तो आप Saudi Arabia इस तरह से पहुंच जाएंगे, ओके। Saudi Arabia एक बार पहुंच गए तो इसके बाद पहुंचने के बाद आपको क्या करना है ये मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए, वो बाद में आप देख लीजिएगा। अब, अब जो तीसरा पार्ट है वो बताऊंगा कॉस्ट का कि कितने खर्चे आने वाले हैं इसके ऊपर, ओके। आप स्क्रीन में देखिए, मैं सारे कॉस्ट जो है उसको एक टेबल के फॉर्म में आ, लिख दिया हूँ। जो पहला खर्चा है आपका वो फ्लाइट टिकट का है India से Nepal का। अगर मैंने आज चेक किया है एक मार्च का जो फ्लाइट का टिकट है वो लगभग नौ हज़ार पाँच सौ रुपये का है, इंडियन रुपी का बात कर रहा हूँ, ओके। दूसरा खर्चा आएगा आपका कोविड टेस्ट जो आप India में करवाएंगे। India में करवाएंगे तो वो अप्रोक्स ढाई हज़ार रुपये, दो हज़ार पाँच सौ रुपये का होता है। तीसरा आपका होटल बुकिंग, अगर आप होटल में रहेंगे पंद्रह दिन के लिए तो उसका मान लीजिए Nepal में उतना ही खर्चा होता है जितना India में, तो हज़ार बारह सौ रुपया में आपको अच्छा रहने लायक होटल मिल जाएगा एवरेज, ओके। तो मैंने पंद्रह हज़ार रुपये इसका कॉस्ट पकड़ा है पंद्रह दिन का, और पंद्रह दिन का खाने का खर्चा लगभग पाँच हज़ार रुपये मैंने पकड़ा है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, प्लस और माइनस होटल का और इसका आप डिपेंड करता है आपके ऊपर कितना आप खर्च करते हैं। अब आ, कितना पांचवा, आप वहाँ पे Nepal में रहेंगे तो आपको कुछ लोकल ट्रांसपोर्टेशन का भी खर्च होगा। आप एम्बेसी जाएंगे आएंगे, एयरपोर्ट से होटल जाएंगे, तो इसका मैंने दो हज़ार रुपये पकड़ा है। और सिक्स्थ, आप Nepal से Saudi Arabia जाने के लिए जो टिकट करेंगे उसका कॉस्ट एक आ, मैंने अभी जो चेक करा है वो सत्रह अठारह मार्च का चेक करा है, तो वो इक्कीस हज़ार एक सौ रुपये का है, ठीक है। अब आ जाएगा एनओसी का कॉस्ट जो कि है एक हज़ार बीस नेपाली रुपी, लेकिन मैं उनको इंडियन करेंसी में ही पकड़ा हूँ, ठीक है। और आठवां आपका आ जाएगा कोविड टेस्ट जो आप Nepal में करा करवाएंगे सऊदी जाने से पहले, उसका मैंने दो हज़ार रुपये पकड़ा है, ठीक है। मान लीजिए पंद्रह सौ से दो हज़ार ही होगा। ये पूरा को अगर आप मिला देंगे तो लगभग fifty eight thousand one hundred twenty rupees होता है। मतलब इतना एक्यूरेट भी नहीं होगा, लेकिन इतना ही होगा। अगर आप एवरेज पकड़ेंगे तो आपका लगभग फिफ्टी फाइव थाउजेंड से सिक्सटी थाउजेंड तक आपका खर्च आएगा। ये आप अगर खुद से प्लान कर रहे हैं तो इतना खर्च आएगा, और डिपेंड करता है टिकट, फ्लाइट टिकट का कॉस्ट, ओके सर, क्या पता कम हो जाए तो कम खर्च होगा आपका। ये खर्च हो गया आपका टोटल होटल का। इसमें मैं आपका क्या मदद कर सकता हूँ? अगर आपको होटल्स नहीं मिल रहा है तो आप मुझे बताइए कमेंट में लिख के कि आपके बजट क्या है, पाँच सौ रुपये, छः सौ रुपये, हज़ार रुपये, तो मैं इंटरनेट में सर्च करके आपको लिंक दे दूंगा, आप क्लिक करके देख लीजिएगा, अगर आपको अच्छा लगे तो बुक कर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका और एक सवाल यहाँ पे आता है कि क्या मैं अपने से प्लान कर लूँ या फिर मैं कोई ट्रैवल एजेंसी आऊँ। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मेरा जो पर्सनल मानना है इसमें इतना कॉम्प्लेक्स सिचुएशन नहीं है, आप अकेला भी आ सकते हैं, ओके। बस टिकट ही आपको परचेज करने हैं और कुछ नहीं है। और अगर आप ट्रैवल एजेंसी आना चाहते हैं तो आप उनके साथ से भी आ सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा आपको महंगा पड़ सकता है, ठीक है। तो ये मैं मैं आ, मानता हूँ कि जितना भी डिटेल मैंने बताया हूँ, रिपीट कर कर के बताया हूँ, डिटेल में बताया हूँ, आपको समझ में आया होगा। तभी भी आज 26 तारीख को सऊदी टाइम के एक बजे, ओके, एक बजे दोपहर को मैं सोच रहा हूँ कि एक यूट्यूब लाइव सेशन रखूँ, ताकि आपके जो भी क्वेश्चन है उनको एक बार में आंसर दे दूँ, क्योंकि आप मुझे पूछेंगे मैं आपको बताऊंगा, काफ़ी लंबा हो जाएगा, आपको ट्रैवल भी करना है। तो इस वीडियो के बाद मैं एक पोस्ट करूंगा कम्युनिटी पेज में, टाइम जो मैं फाइनल करूंगा, तो आप लोग उस पर ज्वाइन करके मुझसे पूछ सकते हैं।
और जो एडिशनल क्वेश्चन होगा आपको कमेंट में लिख के बताइए। और आपके अगर कोई फ्रेंड्स हैं अगर ट्रैवल करना चाहते हैं तो उनको आप मेरा वीडियो शेयर कीजिए, ओके, ताकि उन तक भी पहुंचे ये इन्फॉर्मेशन। और आप लोग अगर Saudi Arabia पहुंच जाए वाया Nepal तो कमेंट में लिख के बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस क्या रहा, जो मैंने बताया है उसमें क्या-क्या चेंजेस हैं, क्या-क्या अपडेट्स हैं, ताकि मैं लोगों को अपडेट कर पाऊँ। चलिए, थैंक यू वेरी मच, अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर।